नमस्कार, स्वागत है आप सबों का फिर से एक बार Digital Dream FX में। और आज का Tutorial हम एक स्मोक, रियलिस्टिक स्मोक के ऊपर मैं बनाने जा रहा हूँ। और ये Tutorial दो वे में होगा रेंडर सिस्टम। एक तो हम लोग Evee render करेंगे, इसका कैसे Evee render का शेडर होगा, और, और as well as realistic Cycle Render. तो मैं Cycle Render पे फिलहाल इसको रेंडर नहीं करूँगा because of my low configuration, और इसमें बहुत लॉन्ग टाइम टेकिंग होगा। तो मैं Evee render फाइनली करके मैं ये जो वीडियो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, ये Evee render से किया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक बेसिक मॉडल बना के रखा है कप और जस्ट प्लेट का, जो आप देख सकते हो। आप किसी भी प्रोसेस आप ऐसा आप मॉडल बना सकते हो। और एक हम कैमरा सेटिंग कर लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल कि किस एंगल से इसे मुझे दिखना है। तो कैमरा सेलेक्टेड हमने ज़ीरो प्लेस किया नम पैड का, और इसका कंट्रोल पैनल में जाके हम लोग कैमरा को सेट कर लिया, और लाइट को थोड़ा सा हम अभी फ़िलहाल डिस्टेंस पे रखते हैं। तो ये हमारा कप और एक प्लेट बना है। अब मैं इसको चाहता हूँ कि एक टेबल का जैसा कुछ सरफेस बना के इसे ऐसे ही सिंपली फॉर शोइंग प्रॉपर मैंने एक ऐसा स्केल करके बॉक्स को रखा एक एज ए टेबल। तो ये आपका नीड होता है कैसे आप प्रोजेक्ट में इसको यूज़ करते हो। फिर हम एक कैमरा व्यू पे जाके देखते हैं हमारा प्रॉपर है। और अगेन हम लोग एक नया क्रिएट करेंगे सिलेंडर। ये होगा आपका एमीटर, लाइक जो स्मोक एमीटर होगा। तो हमने जस्ट कप का अपर सरफेस इनसाइड हमने ऐसा रखा, कुछ स्केल कर देते हैं इसको नॉर्मल। और जैसा हमें बाद में भी इसको स्केल रीस्केल करना पड़ सकता है क्योंकि मैंने थोड़ा ज़्यादा थिकर रखा है। और इसका नाम रखते हैं लाइक स्मोक एमीटर। तो ऐसे वाई नेम आप रिकॉग्नाइज रहेगा, that's why हमने रीनेम कर लिया। और इस कप जहाँ पे रखा हुआ है टेबल, टेबल का नाम से रख दिया, सपोज एक जो प्लेन लिया था। और इसके बाद हमें एक नया कंटेनर लेने की ज़रूरत है। एक क्यूब लिया और इसको हम एज ए कंटेनर बनाएंगे जो डोमेन होगा इसका, जिसके अंडरनीथ हम स्मोक क्रिएट करेंगे। एक वॉक्सल एरिया हमने ऐसे डिसाइड किया, इसको स्केल करके प्रॉपर ये कर लेंगे इसके एक अलाइनमेंट कि ऑलमोस्ट कितना एरिया होगा जो स्मोक क्रिएट करेंगे, स्मोक फ्लाई होगा। तो कुछ ऐसा हमने स्केल किया, आप देख सकते हो। अदरवाइज आप अपना प्रोजेक्ट के हिसाब से डिफरेंट रख सकते हो। ओके, तो ये हमारा एक डोमेन बना जिसे हम लोग कंटेनर के नाम से जानेंगे। तो हमने एज ए कंटेनर इसका रीनेम किया। और स्मोक एमिटर दो चीज़ है, आप यहाँ पे आउटलाइनर में देख सकते हो। आप इसको अपने मन से अरेंज कर सकते हो, अदरवाइज चलो अभी मैं अभी डिफ़ॉल्ट रखता हूँ। फिर हम सेलेक्ट करते हैं कंटेनर को और जाते हैं फिजिक्स प्रॉपर्टी के अंदर। पहले तो मैं इसका डेटा प्रॉपर्टी में इसको वायर फ्रेम मोड में रखता हूँ ताकि आप बाहर से आउटवर्ड देख सकते हो। फिर हम लोग जाते हैं फिजिक्स प्रॉपर्टी में, देन फ्लूइड क्लिक करते हैं, सेलेक्टेड कंटेनर ऑब्जेक्ट, और इसे हम रखते हैं डोमेन तो ये डोमेन लाइक जितना एरिया में आपको क्रिएट करेगा। तो इसे गैस मोड में रखते हैं सिंपल, और एमीटर को पकड़ते हैं, स्मोक एमीटर को, इससे भी फ्लूइड लगाते हैं, इसे रखते हैं फ्लो मोड पे, और इसे हम लोग जाते हैं फ्लो बिहेवियर को चेंज करते हैं इन फ्लो मोड पे, ताकि यह कंटिन्यू आपका एनिमेटेड हो, फ्लो में रहे आपका। तो आप देखोगे प्ले करने के बाद कुछ ऐसा इफेक्ट्स आपको दिखाई देगा जो अभी बहुत ही लो रेजोल्यूशन बेस पे है। तो हम पहले तो इसका कुछ पैरामीटर सेटिंग करेंगे। तो हम इसे इससे पहले एक सेव कर लो, क्योंकि ये फाइल क्रैश भी होता है। तो हमने एक Smoke Effects करके मैंने एक ब्लेंड फाइल को सेव कर लिया ताकि आपका दोबारा करप्ट ना हो। यहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं। फिर हम लोग जाते हैं फिजिक्स प्रॉपर्टी में, स्मोक एमिटर ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड, इसका हम लोग रखते हैं इनिशियल टेम्परेचर को 1.2 एंड फ्लो सरफेस में हम लोग रखते हैं सरफेस एमिशन को 0.6 और 0.8 समथिंग, ये बाद में हम लोग चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ वैल्यू रखा मैंने। और टेक्सचर मोड पे जाके हम लोग एक टेक्सचर, एक ऑफसेटिंग के लिए इसका टेक्सचर से हम लोग यूज़ करेंगे ब्लैक एंड वाइट। तो हमने टेक्सचर प्लेट पे गया, क्लाउड लिया और क्लाउड का हम लोग जाते हैं कलर सिस्टम में, इसका कंट्रास्ट वैल्यू को चेंज करेंगे। कंट्रास्ट वैल्यू आप रख सकते हो, जैसे हमने फाइव रखा या सिक्स रखा, वट एवर। तो आप देखोगे ऐसा कुछ आपको हाई कंट्रास्ट दिखेगा। और इसका एक ऑफसेट सेटिंग होता है टेक्सचर का, जो आप देखोगे नीचे टेक्सचर मोड पे जाएंगे तो आप इसे आप एनिमेट कर सकते हो। अब इसी टेक्सचर को हम लोग फिर से जाते हैं, इसको इनेबल कर देते हैं और यहाँ पे हम लोग एनिमेट करते हैं जो अभी हमने टेक्सचर क्रिएट किया था क्लाउड, और इसका एनिमेशन यहाँ पे शुरू करते हैं एक। एंड इसके बाद हम लोग यहाँ पे रखते हैं एक और की फ्रेम इंसर्ट करते हैं, मतलब फर्स्ट फ्रेम और एंड फ्रेम एक की फ्रेम इंसर्ट किया ताकि उस ऑफसेट को हम लोग एनिमेट कर सके। तो नॉर्मल ये एनिमेटेड है। तो आगे हम लोग और भी ट्रीटमेंट इस पर करेंगे। अभी हम देख रहे हैं कि हमारा जो कप है ये इसमें भी आपका एक डोमेन फ्लूइड मोड पे जाके इसे हम लोग रखते हैं कॉलिजन कोलाइडर इफेक्टर टाइप करके, ताकि एक कोलिजन हो, ताकि आपका इससे क्या होगा। और इसका हमने एक रेजोल्यूशन रिवीजन बढ़ा लेते हैं इसका डोमेन का, जिससे हम थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल देख सकते हैं। और हमें हालांकि डिटेल चाहिए, और टाइम स्केल को हम पॉइंट सिक्स फ़िलहाल में रखता हूँ या पॉइंट एट, और बाद में इसको हम लोग बाद में वेरिएशन कर सकते हैं। जैसे अभी फ़िलहाल मैंने पॉइंट सेवन रखा है, तो दिखने के लिए एक just preview. Then scroll down करते हैं, इसका एडेप्टिव डोमेन ऑन कर लेते हैं, टर्न ऑन। देन इसका थ्रेशोल्ड वैल्यू फ़िलहाल अभी मैं चेंज करूँगा पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन कर दूँगा ताकि बहुत ही थिकनेस पे काम हो। और फिर एक सेटिंग करते हैं हम लोग स्क्रॉल डाउन करके डिसॉल्विंग सिस्टम क्या होगा कि ये डिसॉल्व एक समय में डिसॉल्व होगा, जैसे स्मोक डिसॉल्व होना चाहिए। कितना टाइम इसमें फाइव है बाय डिफ़ॉल्ट, अभी फ़िलहाल मैं ट्वेंटी फाइव रखता हूँ, बाद में एज पर नीड हम लोग चेंज कर सकते हैं वेरिएशन के हिसाब से, एनिमेशन के हिसाब से। तो आप देखोगे यहाँ पे कैच करने के लिए हमने एक लोकेशन भी दिया है, एक फोल्डर का डिफ़ॉल्ट लोकेशन दिखा रहा है और इंड फ्रेम जो भी अभी डिफ़ॉल्ट रखता हूँ इसको टाइप में मॉड्यूलर रखा और री, री, रिसेंबल करने के बाद इज रिसेंबल टर्न ऑन करने के बाद बेकिंग मोड पे जाते हैं, इसको स्क्रॉल अप करते हैं और यहाँ पे बेक डेटा करके आपको यहाँ पे देखोगे एक मिलता है पार्ट। और इसका एक और काम करना पड़ेगा, जो हमने इसका एनिमेट किया है इसको हम लोग इंटरपोलेशन को चेंज करेंगे ताकि ये स्लो इजी इन इजी मोड पे है। तो राइट क्लिक किया और इसका इंटरपोलेशन मोड को हमने लीनियर रखा ताकि लीनियरली ये फंक्शन करे यहाँ पे काम टेक्सचर का। सो, ये बेसिक सेटिंग्स हुआ। एक बार हम लोग चेक करने के पर्पज से बेक करेंगे इसको, और बेकिंग से पहले हम लोग एक फोर्स लगाते हैं, विंड फोर्स, जैसा आप देख सकते हो डोमेन सेलेक्टेड विंड फोर्स लगाया। देन हम इसको रोटेशन कर लेते हैं, किधर से आपको विंड करना है जस्ट एक इफेक्ट्स में, और इसको जस्ट ऐसे हम लोग सेटिंग करने के बाद रोटेशन करने के बाद इसका हम लोग स्ट्रेंथ को रखते हैं पॉइंट जीरो फाइव, बहुत ही लेस स्ट्रेंथ, और फ्लो का रखते हैं ज़ीरो बिल्कुल, ताकि आपको एक स्लाइटली स्मोक को फ्लाई करेगा, जस्ट एक पुश करेगा, थोड़ा सा एक इफेक्टिव आपको दिखेगा स्मोक के जैसा। और एक बार इसे फिर से सेव एज कर लो ताकि आपका फाइल अभी तक जो भी हुआ है वो आपका सेव रहे। और फिर से आप डोमेन सेलेक्ट करके बेक डेटा को टर्न ऑन कर दो, स्विच ऑन। तो आप थोड़ा देर वेट करने के बाद हम देखते हैं आफ्टर बेकिंग हम मिलते हैं, और ये हमने बेक कर दिया। तो अभी इसका कुछ इफेक्ट समथिंग रॉन्ग लग रहा है मुझे, तो मुझे कुछ और करना पड़ेगा। जैसे हमने इसका जो एमिटर ऑब्जेक्ट रखा है, सबसे पहले मैंने इसका फ्रेम रेट बढ़ाया है कि मैं और लंबा फ्रेम तक इसको एनिमेट करना चाहता हूँ, तो 350 हमने लिया है। फिर से बेक डेटा करता हूँ और लेट्स सी, इस बार मैं थोड़ा सा चेक करता हूँ इसका डेटा रिलीज करने के बाद बेक डेटा को, और फिर से हम लोग स्ट्रेंथ को पॉइंट ज़ीरो टू रखता हूँ, चेंज करता हूँ। और क्योंकि ये स्मोक को ज़्यादा फ्लाई कर रहा था, पुश कर रहा था, फिर स्मोक एमिटर को सेलेक्ट करेंगे। देन इसमें हम लोग कुछ सेटिंग्स को और कर सकते हैं। तो ओवरऑल इधर ठीक है, जो हम थोड़ा सा टाइम को बढ़ाना चाहते हैं। देन इसका हम लोग रेजुलेशन डिविजन्स को अभी और हम फाइनली करेंगे, बढ़ाएंगे, लेकिन फ़िलहाल हमने टाइम स्केल को रखा पॉइंट नाइन और बढ़ाया हमने, ताकि थोड़ा सा और देर तक हमें पार्टिकल्स स्मोक दिखना चाहिए। और इसका फ्रेम भी हमने इंड फ्रेम को बढ़ाया 350 फ्रेम और फिर से हम लोग इसको सेव कर लेते हैं एज वेल एज जो सेटिंग्स है initial setting, then bake data again करते हैं और इसके बाद हम लोग देखते हैं कि अभी फाइनल हो गया। तो अभी मैं देखता हूँ, मैंने वीडियो को पुश करके इतना किया क्योंकि ये टाइम टेकिंग होता है। तो अब देख रहे हैं कि थोड़ा सा स्मोक अपर एरिया पे जा रहा है, थोड़ा सा एक फील आ रही है, स्रिल हो रहा है, इसका एवरीथिंग जो एक इफेक्ट दिख रहा है। बट अभी हम इसको साइकिल मोड पे देखेंगे एक बार कि कैसा दिखता है स्मोक। बट आप देखोगे कि यहाँ पे रेंडर मोड पे आपको नहीं दिखेंगे, ईवी मोड पे भी इवन आप देखोगे नहीं दिखेंगे। ये अभी आपका सिर्फ दिख रहा है वर्क प्लेस मोड पे। तो इसके लिए हमें जो अलग अलग रेंडर के हिसाब से हम लोग सेटिंग भी करेंगे। तो आप वर्क प्लेस मोड पे देखोगे कि ये कुछ ऐसा दिख रहा है वो स्मोक जो व्यू पोर्ट पे। देन हम लोग जाते हैं इसका फिर से फिजिक्स प्रॉपर्टी में सेलेक्टेड कप और इसका जो भी कॉलिजन वगैरह सेट करना है, अदरवाइज कॉलिजन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो हमने एमीटर ऑब्जेक्ट को स्केल करके रखा जो इनके इनसाइड है उसे थोड़ा सा री स्केल करना पड़ेगा। तो और एक लाइट को जो लिया था, लाइट को हमने थोड़ा सा नियर बाय रखा, देन इसका लाइट का पावर बढ़ा लेते हैं 3000 अप्रोक्सीमेट, थोड़ा सा लाइटेड चाहिए ज़्यादा। और इससे हम लोग रखते हैं इसका रेडियस 3.5 समथिंग, ताकि आपको सॉफ्ट स्मूथ आपको शेडो मिले। और यहाँ पे आप थोड़ा सा बैकग्राउंड को डार्क कर लो, जो रेंडरेबल बैकग्राउंड होगा। तो ये सब करने के लिए आप रेंडर मोड पे जाओगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। अभी हमारा जो मोड सेट किया हुआ है उसके अकॉर्डिंगली आप देखोगे ईवी मोड पे या साइकिल मोड पे कुछ अलग ज़्यादा रियलिस्टिक आपको दिखेंगे। बट यहाँ पे दोनों में देखने के लिए ईवी और Cycle Render में हमें ज़रूरत पड़ती है इसका एक शेडर मेकिंग करने का। तो हम लोग यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे शेड एडिटर को टर्न ऑन करते हैं, सेलेक्टेड कंटेनर, ओके, जो हमारा डोमेन है। देन यहाँ पे एक न्यू मटेरियल क्रिएट करेंगे। आप यहाँ पे देखोगे एक मटेरियल आपको दिखता है प्रिंसिपल BSDF जो डिफ़ॉल्ट लगा हुआ है क्योंकि हमने क्यूब लिया था। और इस प्रिंसिपल BSDF को मैंने डिलीट किया और यहाँ पे एक यूज करते हैं एमिशन नोड को, ओके। तो इस एमिशन नोड को हम वॉल्यूम के साथ इसका एमिशन को ऑन करेंगे, कनेक्ट करेंगे। और उसके बाद नेक्स्ट अगर हमें यहाँ पे लेना है एक volume info node, volume info node को कनेक्ट करेंगे इसका डेंसिटी को स्ट्रेंथ के साथ। तो देखोगे कि आपको व्यू पोर्ट पे अभी दिखने लगा जब आप रेंडर मोड में हो और अभी हमारा Cycle Render इंजन ऑन किया हुआ है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऐसा दिख रहा है। और अभी और इसको रिफाइन करने के लिए और ज़्यादा डिटेल करने के लिए हम लोग यहाँ पे एक लेते हैं मैथ नोड और मैथ नोड को कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पे। एक इनपुट वॉल्यूम होगा डेंसिटी के साथ और वैल्यू आउट हो रहा है वो स्ट्रेंथ के साथ इन बिटवीन। और इसमें हम लोग जाते हैं इसका जो ऑपरेशन सिस्टम्स होगा उसको हम लोग चेंज करेंगे। उससे पहले हम लोग एक लेते हैं लाइट इन्फो पाथ, ठीक है, लाइट पाथ कर सकते हो इसको, और इस लाइट पाथ को कनेक्ट करेंगे लाइक इसका कैमरा रेज को, इस कैमरा रे को वैल्यू के साथ मैथ नोड का, तो ये दो वैल्यू के साथ यहाँ पे ऐसे जुड़ा और आपका व्यू पॉइंट पे यहाँ ऐसा दिखा। और फिर इसका मल्टीप्लाई मोड को ऑन कर दिया मैथ नोड का। तो कुछ ऐसा हो रहा है, यहाँ पे हमें कुछ और भी कंट्रोल करना है, अभी उतना ज़्यादा रियलिज्म कुछ दिख नहीं रहा है। तो मैं यहाँ पे रखता हूँ एक और नोड लूँगा और उसके लिए हम लोग एक इसी नोड को डुप्लीकेट करते हैं मल्टीप्लाई मैथ नोड को, और इसका हम लोग वैल्यू रखते हैं कनेक्ट करने के बाद टू वन पॉइंट फाइव या फोर समथिंग, ऐसा आप करके देखो, बाद में आप इसको वेरिएबल कर सकते हो। फिर से हम लोग लेते हैं कलर रैंप को, और कलर रैंप इसको कंट्रोल करेगा। तो आप देखोगे स्मोक को डायरेक्टली कंट्रोल, इसका thickness and brightness and all detailings आप यहाँ से इसका कंट्रोल कर सकते हो। ओके, तो इसे एक और हम लोग एक प्लस करते हैं, बीच में एक और नोड कनेक्ट करते हैं, जो दोनों साइड का नोड को ब्लैक रखेंगे और सेंटर वाले को नोड को हम लोग प्योर वाइट रखेंगे। तो हम देख रहे हैं कि स्मोक में थोड़ा सा डिटेल आपको विजुअलिटी आ रही है जब आप Cycle Render मोड पे हो, तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है। तो थोड़ा सा आप देखोगे कि इसका सिमुलेशन बहुत स्लो हो जाते हैं। तो हम हमने क्योंकि बेक किया इसलिए यहाँ पे हम लोग टाइमलाइन को ऑन करेंगे और टाइमलाइन को चेक करेंगे कि कहाँ से कहाँ क्या मिल रहा है और कहाँ क्या दिखना चाहिए। तो चलो मैं एक यहाँ पे रखता हूँ इसके प्रॉपर सेटिंग के लिए। तो मैं देख रहा हूँ कि इसका जो टाइमिंग है इसको मैंने थोड़ा स्केल डाउन किया ताकि कम स्प्रेड हो आपका स्मोक, एक एरिया में हमने डिसाइड कर लिया। तो अभी मैं देखूँगा कि स्मोक मैं चाहता हूँ कि बहुत सटीक स्मोक हो। फिर से हम लोग कंटेनर ये सेलेक्ट करते हैं, कंटेनर और डोमेन, और इसका बेक डेटा फिर से डिलीट करते हैं, और इस बार हम लेते हैं 256 ताकि और डिटेल आपका हाई डेंसिटी में, आपका हाई रेजोल्यूशन डेंसिटी में आपको ये मिले स्मोक का इफेक्ट। देन टाइम स्केल को 0.8 रखा इस बार, और फिर से स्क्रॉल डाउन करेंगे और एक बार चेक करने से पहले कुछ और बेसिक सेटिंग्स होगी वो हम लोग देखना चाहेंगे। ओके, तो ये हो गया। अभी आप इसको बेक करने के एक बार जस्ट चेक करो, जो अभी नहीं अभी हमने पैरामीटर में थोड़ी सी चेंजेस की थी, आफ्टर बेकिंग हम देखेंगे कि कैसा दिख रहा है। तो just let's play and see. तो चलो अभी भी हम देख रहे हैं कि हमारा जो स्मोक है बहुत ही सर्टेन टाइम में ये फ्यू समय में ख़त्म हो रहा है। तो इसका क्या उपाय हो सकता है, रेंडर मोड में आप देख सकते हो। तो इसका एक मैं और बढ़ाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक आ, ये डोमेन सेलेक्टेड, कंटेनर सेलेक्टेड, और इस डेटा को थोड़ा सा इन्हेंस करेंगे कि अगर आप यहाँ से देखोगे मैथ नोड का जो हमने दूसरा डुप्लीकेट लिया था, इसको अगर मैंने सेवन वैल्यू इसको रखा तो हम देख रहे हैं कि स्मोक में ज़्यादा डिटेल्स मिल रहा है, कुछ ऐसा डिटेल्स मिल रहा है, आप देख सकते हो व्यू पोर्ट पे। और अगेन आप देखोगे सो एक काम और हम लोग इसमें कर सकते हैं। अभी ये मैं साइकिल के हिसाब से जा रहा हूँ, Cycle Render के लिए, और इस अगर आपने इसका एमिशन कलर को अगर डार्क रखा या आप चाहते हो कि कोई कलर स्मोक होना चाहिए कलरफुल, तो यहाँ से आप देख सकते हो colourful smoke like fantasy kind of, और अलग अलग आप स्मोक्स जनरेट कर सकते हो VFX पार्ट के लिए। तो फिलहाल मैंने ये वाइट ही रखा, डार्क समथिंग थोड़ा सा ब्लू वाइट लाइक दिस, जो वाइट देख रहा है आपको सेट, तो ऐसा कुछ आपको दिख रहा है। अगेन अब इसके लिए एक मुझे लगता है कि स्मोक एमिटर को सेलेक्ट करूंगा, इसका मैं इनिशियल टेम्परेचर को 1.5 करता हूं, थोड़ा सा चेंज करता हूं और यहाँ पे रखता हूँ वॉल्यूम एमिशन को छोड़ दो, अभी आप इसको रखो, सरफेस एमिशन को रखता हूँ 1.2, थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया, ज़्यादा लार्ज स्केल पे हमें चाहिए। फिर टाइम स्केल को हम लोग लेते हैं 1.2, देन बेक डेटा करते हैं अगेन। तो आप देखोगे क्या होता है, जस्ट लेट्स सी. और इसका जैसा हमने देखा कि इसका एमिशन टाइमिंग भी बढ़ा सकते हैं, तो आफ्टर बेकिंग आप देख सकते हो थोड़ा सा आपको ज़्यादा डिटेल्स मिल रहा है स्मोक का। तो अभी मैं इतने के लिए ही रखूँगा। इसका हमने सिर्फ डिसॉल्विंग जो टाइम है वो 25 है, इसको मैं थोड़ा और बढ़ाऊंगा। तो आप देख सकते हो इसका अगर मैं अभी रखा 35 या 40 50 रख लिया अप्रोक्सीमेट, मुझे और ज़्यादा लॉन्ग टेले ये और भी लॉन्ग हमें स्मोक चाहिए। तो यहाँ पे मैं करता हूँ, जस्ट देख सकते हो आपको फिर से बेक डेटा करते हैं, रीबेकिंग और आफ्टर बेकिंग अगेन डन हो गया। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं इसका इफेक्ट्स। तो लेट्स सी. तो इस बार हम देख रहे हैं कि स्मोक हमें ज़्यादा लॉन्ग एरिया तक हमें मिल रहा है, डिस्टेंस तक। और ये रहा आपका, इस तरीके से इसको कंट्रोल करोगे एंड ये होता है आपका। तो कंट्रोलिंग के बाद अब यहाँ पे फिर से हम लोग आते हैं, तो Cycle Render के हिसाब से हमने शेडर को सेट किया था और जो भी हमें रखना है एक बार जो भी कलर और व्हाट यू नीड, लाइक आपको स्पेशल केस में स्पेशल इफेक्ट्स में आप यूज़ कर सकते हो इसको, स्मोक को। सो ये जस्ट मैंने एक कप का एक एग्जांपल दिया, बट आप अलग अलग चीज़ों को आप जनरेट कर सकते हो इस टाइप से। और इसको थोड़ा सा आप देखोगे कलर रैम्प को अगर एडजस्ट करते हो तो स्मोक में और भी डिटेल इंक्रीज डिक्रीज आप कर सकते हो कुछ ऐसा।
आ, ये होता है हमारा ओके। तो इसको अगर हम लोग बेक किया हुआ है that's why हमारा रेंडर करने में थोड़ा सा टाइम तो लगेंगे। अब यहाँ पे अब देखो, अगर आप साइकिल में रेंडर करोगे, जो भी आप सेटिंग कर रहे हो और जो आप एक फाइनल रिजल्ट चाहते हो, तो आप एक बार सेटिंग करके, तो ये बहुत टाइम टेकिंग होगा। और एक काम और हमने हमें करना है यहाँ पे, ये हो गया साइकिल। और अभी आप ये देख रहे हो साइकिल मोड है, अगर आप ईवी मोड पे देखोगे तो ये ये डायरेक्ट नहीं दिखता आपका। अब ईवी के हिसाब से हमें यहाँ पे कुछ अलग कुछ और ट्रीटमेंट करने पड़ेंगे। यहाँ एम्बिएंट ऑक्लूजन भी हमने ऑन किया, इसका रेंडर रेजोल्यूशन रखा हमने 120 और व्यूपोर्ट भी 120 रखा, फिर भी ये नहीं दिख रहे हैं। तो क्यों? ये यहाँ पे हमें एक काम करना होगा, इसका वॉल्यूमेट्रिक सिस्टम पे जाओ, रेंडर सिस्टम का, इसको टू पिक्सल्स और जो भी पिक्सल्स में देखोगे इसको जो फाइनल हम देखते हैं, और इसका सैम्पलिंग को भी हम थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे। तो यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा है जब हम इस ईवी मोड पे हैं। तो यहाँ के लिए जैसा मैंने बोला, यहाँ पे एक और शेडर हम क्रिएट करना चाहेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल। तो जस्ट इसको भी आप सैंपल को भी बढ़ा दो, कम कर दो। I think इसमें 128 रखा हमने सैम्पल्स को और टू पिक्सल टाइल साइज को रखा। यहाँ पे एक क्रिएट करेंगे हम लोग एक नया शेडर, वो होगा आपका एक, यहाँ पे लेंगे प्रिंसिपल वॉल्यूम शेडर एक लेंगे इसे, और डायरेक्ट कलर रैम्प को कनेक्ट कर देते हैं कलर के साथ इसके, और इसके कलर को आउट करके उसका डिस्कनेक्ट हो जाएगा, जो पहले हमने साइकिल के लिए जो एक बनाया था वहाँ एमिशन, और इसको वॉल्यूम के साथ डालते हैं तो आप देखोगे कि स्मोक मिल रहा है थोड़ा सा लेस अमाउंट में। तो यहाँ पे अगर आप इसको पिक्सल्स वगैरह इंप्रूव करोगे तो आप देखोगे कि आप ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिलेगा आपको दिन सैम्पल्स को भी। बट यहाँ पे जो प्रिंसिपल वैल्यू में सेटिंग्स होगी, जैसे हमने एक मैथ नोड को फिर से डुप्लीकेट करके लाया और कनेक्ट कर दिया आ, कलर रैम्प का कलर और प्रिंसिपल कलर इनपुट के बीच में, और इसका वैल्यू रखा समथिंग वन सेवन या जो भी आप इस वेरिएशन करके देख सकते हो। तो आप देखोगे कि स्मोक में चेंजेस आ रहा है, इसका डेंसिटी के साथ कनेक्ट करते हैं एक्चुअली, और इसका डेंसिटी मैथ नोड का और प्रिंसिपल वॉल्यूम का डेंसिटी के साथ करके आप इसका कलर को आप थोड़ा सा चेंज करोगे तो यहाँ से भी कलराइज कर सकते हो कि एग्जैक्ट कलर कौन सा चाहिए। ओके, और यहाँ पे हम लोग ये इस तरीके से ईवी रेंडर के लिए प्रीफर करता हूँ मैं। तो ये तो हो गया हमारा जस्ट सेटिंग्स। अगर आप साइकिल के लिए करते हो तो आप एमिशन को कनेक्ट कर दो इसके साथ और साइकिल मोड के लिए, और अगर आप ईवी मोड पे करते हो तो डायरेक्ट आप ईवी मोड पे देखोगे। लेकिन जब आप साइकिल मोड पे रखोगे, इसका वॉल्यूम कनेक्ट करोगे एमिशन का, तो इसको साइकिल मोड पे रेंडर को भी रखना पड़ेगा, तभी आप व्यू पोर्ट पे देख पाओगे जैसा आप देख रहे हो।
अब यहाँ पे आप इसका टाइमलाइन पे और जो भी है आप एक फाइनल देखने के लिए व्यू को हम लोग टेबल सेलेक्ट करते हैं एलिमेंट्स को और यहाँ पे एक नया मटेरियल क्रिएट करते हैं। जैसा आप देख रहे हो प्रिंसिपल BSDF। और यहाँ पे आप टेक्सचर को एक हमारा व्यूअर ने बोला था कि टेक्सचर को डाउनलोड कहाँ से करते हैं, तो आप देख सकते हो टेक्सचर हेवन से आप जाके अलग अलग कैटेगरीज प्रोजेक्ट के लिए आप ऐसे डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी मैं वुडन के लिए डाउनलोड करूँगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वुडन कोई भी आप चूज़ करो और यहाँ पे देखोगे इसको एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, थोड़ा सा नेट का इशूज़ आई थिंक स्लो हो रहा है। तो चलिए फिर से मैं यहाँ पे जाता हूँ अगेन और इसे एग्जिट लीव करके फिर से आप जाते हैं मेन पेज पे जाता हूँ polygonheaven.com के ऊपर। तो आप देखो फिर से आप ओपन कर लो, ये किसी कारण से स्लो हो गया था। तो अभी मैं एक नॉर्मल एक टेबल के लिए ले लिया है वुडन मटेरियल 4K और इसको बेलन मोड पे डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड कर, जब हो जाता है तो इसका आप एक बनाओगे फोल्डर और वहाँ पे मैं सेव करता हूँ इंटायर फोल्डर को रखने के लिए। टेक्सचर फोल्डर के अंदर मैंने अपने सिस्टम के हिसाब से रखा है और यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर बना के इसको पेस्ट करता हूँ। इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। यहाँ पे हमारे पास जो टेक्सचर्स मिल रहे हैं this like four kind of texture मिल रहे हैं, नॉर्मल, डिस्प्लेसमेंट, कलर और रफनेस के लिए। अब चलो इससे लिंक करेंगे इसका शेडर में। तो प्रिंसिपल बी एस शेडर पे आते हैं फिर से। इस शेडर नोड पे जाने के बाद आप यहाँ पे एक कनेक्ट करो इमेज टेक्सचर। तो यहाँ पे इमेज हम सर्च करेंगे इमेज टेक्सचर और एक नोड लिया, इसके ओपन में जाके हम लोग उसी टेक्सचर को लगाएंगे जो कलर टेक्सचर है और बेस कलर के साथ प्रिंसिपल बी एस के साथ कनेक्ट कर दो डायरेक्टली। अब इसी को डुप्लीकेट करेंगे, इसी इमेज टेक्सचर को अगेन बार बार नोड नहीं लेंगे। दूसरा टाइम हमने लिया इसका ये लिया नॉर्मल को। नॉर्मल को अगर नॉर्मल के साथ कनेक्ट कर देते हैं, जस्ट हमारा प्रिंसिपल BSDF का नॉर्मल के साथ डायरेक्ट कनेक्ट करो तो आप थोड़ा सा आपको बम्प डिटेल्स मिलेंगे। और एक लगाते हैं हम लोग रफनेस के लिए, तो इसी को डुप्लीकेट करते हैं अगेन एक और इमेज टेक्सचर नोड को और यहाँ पे हम लोग एक रफनेस मैप को रफनेस के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो आप देखोगे थोड़ा डिटेल आपको मिलेगा जब आप Cycle Render पे करोगे। अब डिस्प्लेसमेंट नोड लेते हैं, डिस्प्लेसमेंट नोड के साथ अगेन कॉपी करेंगे एक और वुड टेक्सचर को जो हमने लगाया था, इसको डिस्प्लेसमेंट मैप को इसके साथ लिंक करेंगे, देन इसका हाइट के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हो कि आपको इस तरीके से जो थोड़ा सा टेक्सचर डिटेल मिलेंगे सरफेस के ऊपर, आप देख पा रहे हो रेंडरिंग में, खास करके Cycle Render के लिए। तो ये इस तरीके से हमारा सेटिंग्स हो जाता है एवरीथिंग। आप एक कप मटेरियल बनाएंगे, नॉर्मल एक ऐसा ही शेडर बनाते हैं, इसका मेटेलिक वैल्यू को थोड़ा बढ़ाते हैं, स्पेकुलर कम करते हैं, रफनेस को भी कम करते हैं, रिफ्लेक्शन ज़्यादा मिले, और इसे नाम रखते हैं कप मटेरियल करके।
और इसी कप मटेरियल को अप्लाई कर देंगे प्लेट के ऊपर भी। तो ये अपनी चॉइस से आप कैसा रखना चाहते हो, तो दोनों को अप्लाई कर देते हैं सेम मटेरियल। आफ्टर दैट ये हमारा सेटिंग हुआ और कैमरा मोड पे हम जाके देखते हैं फाइनल क्या रिजल्ट मिलता है। एक फाइल को अगर आप, एक फ्रेम को अगर आप इसको रेंडर करो और प्ले करो तो आप देखोगे कुछ ऐसा स्लो प्ले होगा। अगर हम ये शेडर टेक्सचर मोड पे हैं और रेंडर मोड पे, तो ये आपको बहुत ही स्लो प्ले हो रहा है जैसा आप देख रहे हो। अब हमारा टाइम होता है कि अगर मशीन अच्छा सपोर्ट है, आपका graphics card and render system अच्छा है, तो मशीन कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से आप Cycle Render करोगे ज़्यादा रियलिस्टिक के लिए, और as well as Evee render में आपको सही मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा उस उतना लेवल का प्रॉपर्टी नहीं मिलेगा, लेकिन आपका फास्ट रेंडर होगा। तो प्रोडक्शन का लो क्वालिटी प्रोडक्शन के लिए Evee is good और साइकिल हाई क्वालिटी प्रोडक्शन के लिए होता है। तो अभी साइकिल मोड पे अगर मैं रेंडर करता हूँ तो मैं भी ये ये पूरा 12 से 14 घंटा ले सकता है फुल रेंडर करने के लिए कंटिन्यू। और ये अभी मैं Evee पे करना चाहता हूँ तो Evee पे ही हम देखते हैं कि थोड़ा सा कम रिटेस्टिंग मिलेगा, लेकिन आप देख सकते हो इसका बिहेवियर। तो चलो दोनों मोड मैंने आपको बताया। अब इस दोनों मोड में आप अपने सेटिंग को रख सकते हो, जैसा इसका आउटपुट आउटपुट एंड ऑल, इसका फिल्म को हम लोग कुछ भी चेंज करते हैं जो आप, आपका जो रिक्वायरमेंट होता है। और फिर हम लोग इसका आउटपुट सिस्टम पे जाते हैं, फाइल आउटपुट पे, और यहाँ पे हम लोग देखते हैं इसका फ्रेम रेट क्या होगा। तो हमने अभी फ़िलहाल इसके हिसाब से थर्टी रखा, वन से लेकर थर्टी फाइव फ्रेम, और एक पाथ को दे देते हैं यहाँ पे, एक किसी फोल्डर में ये सेव करके रखेगा। तो चलो हमने यहाँ पे एक नया फोल्डर बनाया, इसको नाम दे देते हैं स्मोक रेंडर करके। कुछ भी आप एक फोल्डर बना के एक कलेक्शन रख लो, देन फाइल का नाम रख सकते हो। फिलहाल मैं इसको एक्सेप्ट करूँगा, स्मोक रेंडर करके नाम रखता हूँ, smoke cycle something, cycle mode पे। तो साइकिल के लिए बहुत लॉन्ग टाइमिंग होगा। प्लस सेटिंग में जाते हैं और इसको हम रखते हैं एम पी जी फोर, और यहाँ पे नॉर्मल क्वालिटी पे अगर मैं रेंडर करूँ तो it will take long time. आप देख सकते हो कि एक फ्रेम जब स्मोकी फ्रेम को ज़्यादा टाइम टेकिंग होगा, अगर नॉर्मल एक रेंडर कर रहा है सिर्फ टेक्सचर और प्लेट और मटेरियल को, तो आप देख सकते हो कि बहुत लॉन्ग टाइम टेकिंग हो रहा है। तो ये लॉन्ग टाइम टेकिंग होगा। फिलहाल मैं इसमें जो प्रीव्यू दिखा रहा हूँ आपको इस वीडियोज़ में, ये आपका Cycle Render पे नहीं है, मैंने इसको Evee में रेंडर किया है फाइनली। जो Evee में उतना रियलिस्टिक नहीं दिखता है, लेकिन आपका बिहेवियर के पॉइंट ऑफ से देख सकते हो कि एक स्मोक का एक बिहेवियर दिख रहा है, डायनेमिक एनिमेशंस। तो ये VFX के लिए आप यूज कर सकते हो इस प्रकार से इफेक्ट्स को। तो आज मैं इतना ही कॉन्सेप्ट आपको समझा पाया। ये बहुत ही बिगनर के लिए ट्यूटोरियल्स नहीं था, ये मिड स्टेल स्टेज का जो जानकारी है जिनको फंडामेंटल वो कर सकते हैं इस वीडियो को। और वीडियो आपको कैसा लगा इस पर आपको कमेंट्स लिखना बहुत ज़रूरी है, जिससे मैं और इम्प्रूव कर सकूँ आगे आने वाला इनकमिंग ट्यूटोरियल्स के लिए। और ऐसे ही लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे।
ताकि हम और भी वीडियो आपके लिए लेके आऊँ जल्द से जल्द। और मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। Bye bye, take care.